studyiq ias, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
नमस्कार दोस्तों। दोस्तों आप सभी को पता होगा Elon Musk की कंपनी है SpaceX, लेकिन क्या आपको पता है कि SpaceX के द्वारा दुनिया का सबसे पावरफुल रॉकेट बनाने की कोशिश हो रही है। देखो रॉकेट तो तैयार है और इसको कहा जाता है Starship, लेकिन अभी तक इसका सफल परीक्षण नहीं हो पाया है। मतलब पहला जो दो टेस्ट किया गया था 2023 में, उन दोनों टेस्ट में ये ब्लास्ट हो गया था, लेकिन फाइनली ये जो तीसरा टेस्ट किया गया है कल, उसमें आपको मिक्स चीजें देखने को मिलेगी। मतलब कुछ हद तक जो ऑब्जेक्टिव्स हैं वो अचीव हुए हैं, कुछ ऑब्जेक्टिव अचीव नहीं हुए हैं। ये आप खबर देख सकते हैं, SpaceX Starship reaches new heights in monumental test flight but lost on re entry. तो बताया जा रहा है कि ये जो Starship है ये स्पेस में तो एंटर कर गया था कल, लेकिन जब ये वापस से री एंटर कर रहा था पृथ्वी के एटमॉस्फेयर में, तभी यहां पर जो पूरा सिग्नल है वो लॉस्ट हो जाता है। एंड मोस्ट प्रॉब्ली बताया जा रहा है कि ये Indian Ocean में जाकर क्रैश हो गया है। तो इसके बारे में हम डिटेल से समझेंगे कि एग्जैक्टली ये Starship है क्या, इसका मेन मकसद क्या होगा, Elon Musk ने इसको लेकर क्या कहा है और कल एग्जैक्टली क्या हुआ। आपको बहुत कुछ जानने को मिलेगा इस वीडियो में। चलिए आगे बढ़ते हैं, लेकिन उससे पहले ध्यान रखिएगा, आप में से जो भी लोग UPSC की प्रिपरेशन कर रहे हैं, हमारा जो बैच है जीएस फाउंडेशन का, उसमें आपको कंप्लीट प्रिपरेशन कराई जाती है। जैसे प्रीलिम्स वाला स्टेज, मेंस और इंटरव्यू, तीनों जो स्टेजेस हैं वो आपको एक सिंगल बैच में मिल जाएगा। इसमें आपको सभी लाइव क्लासेस मिलते हैं, पर्सनल मेंटर भी अलॉट किया जाता है ताकि कभी भी कोई भी डाउट हो तो आप अपने मेंटर से पूछ पाओगे। इसको अवेल करने के लिए हमारे वेबसाइट ऐप पर जाइए या फिर कमेंट सेक्शन में लिंक और यूज करिए कोड ANKITLIVE ताकि आपको मैक्सिमम discount मिल जाए। और इसके अलावा अगर आप एमसीक्यूज अटेम्प्ट करना चाहते हैं तो मेरे इंस्टा पेज पर जा सकते हैं, वहां पर स्टोरीज में जितने भी एमसीक्यूज हैं उसको आप अटेम्प्ट कर पाएंगे। चलिए शुरुआत करते हैं और सबसे पहले ये देखते हैं कि एग्जैक्टली Starship है क्या, क्योंकि ये पूरा मुद्दा समझने से पहले Starship क्या है वो अगर आप समझ जाओगे तो काफी आसानी हो जाएगी। देखो जब मैं Starship कहता हूं तो इसमें दो पार्ट आपको देखने को मिलते हैं। एक होता है Starship स्पेसक्राफ्ट और उसके नीचे लगा होता है जिसको कहा जाता है सुपर हैवी रॉकेट। ये आप डायग्राम में अच्छे से ये पिक्चर में समझ पाएंगे। ये ऊपर वाला जो पार्ट है ना ब्लैक कलर का, ऐसा आपको देखने को मिल रहा होगा, तो ये है आपका Starship स्पेसक्राफ्ट। तो क्या होता है कि ये बहुत ज्यादा हैवी है। अब मान लो अगर मैं कहता हूं कि 200 टन का सामान या फिर मान लो 100 लोग, 150 लोगों को अगर स्पेस में ले जाना है तो काफी हैवी हो जाता है। तो उसके लिए आपको काफी पावर चाहिए होता है और वो पावर बेसिकली मिलता है ये नीचे वाला जो बूस्टर लगा हुआ है इससे। तो क्या होता है कि ये दोनों, मतलब कि ये जो स्पेसक्राफ्ट है इस बूस्टर के ऊपर प्लेस किया जाता है और इसको फाइनली लॉन्च किया जाता है। और लॉन्च करने के करीब 2.5 से 3 मिनट के बाद आप कह सकते हैं कि ये दोनों सेपरेट हो जाते हैं। और फाइनली ये जो स्पेसक्राफ्ट है, कोशिश यही होती है कि इसको स्पेस में भेज दिया जाए। और स्पेस में क्या भेज दिया जाए, मतलब प्लान क्या है फ्यूचर का। अगर ये सही तरीके से सक्सेसफुल हो जाता है तो आगे चलकर जो हैवी वाले मतलब एस्ट्रोनॉट्स हो गए, कार्गो हो गया काफ़ी हैवी, तो उसको हम अर्थ के ऑर्बिट में प्लेस कर सकें। ठीक है, आज के डेट में लिमिटेशन है राइट, कि आप एक लिमिट तक ही चीज़ों को स्पेस में ले जा सकते हो क्योंकि आपके पास उतना पावर नहीं है रॉकेट के अंदर। तो एक तो अर्थ के ऑर्बिट में ले जा सकें, फिर फ्यूचर में मून पर, चांद पर एस्ट्रोनॉट्स को ले जाया जा सके, मार्स पर भी। अगर आप अक्सर सुनोगे Elon Musk को, वो क्या कहते हैं, मैं कॉलोनी, अ, जो है लगाना चाहता हूं मार्स के ऊपर फ्यूचर में। तो ये सारी चीज़ें अचीव हो सकती हैं अगर ये जो Starship है वो हम सही तरीके से टेस्ट कर लेते हैं। और अगर ये टेस्टिंग कंप्लीट हो जाती है, फ्लाइट रेडी हो जाती है, तो ये बन जाएगा दुनिया का मोस्ट पावरफुल लॉन्च सिस्टम। कितना पावरफुल आप देख सकते हो, मैं आपको बताता हूं। इसका जो हाइट है वो कितना है, ये है करीब 397 फीट, 121 मीटर। मतलब जो स्टैच्यू ऑफ लिबर्टी है ना, उससे भी करीब 90 फीट ज्यादा है। और आप समझिए इसके अंदर जो स्प-, सुपर हैवी बूस्टर है ना, ये जो नीचे वाला मैंने आपको बताया, ये जो बूस्टर लगा हुआ है, it produces 16.7 million pounds of thrust. मतलब कि अभी प्रेजेंट में अगर हम बात करें जो एसएलएस है, मतलब कि स्पेस लॉन्च सिस्टम नासा का, ये दुनिया का सबसे पावरफुल आप रॉकेट कह सकते हैं। तो उससे भी डबल, उससे भी डबल आपको इसके अंदर देखने को मिलेगा। तो आप समझ रहे हो कि कितना ज़्यादा पावरफुल होने वाला है। हाँ, ये बात अलग है कि नासा का जो स्पेस लॉन्च सिस्टम है ये सर्टिफाइड है, लेकिन जो Starship है ये अभी प्रोटोटाइप है, इसको पूरी तरह से सर्टिफाई नहीं किया गया है क्योंकि अभी भी इसकी टेस्टिंग जारी है। और इनफैक्ट आप देख भी पाएंगे Starship could lift as much as 250 tons and accommodate 100 people on trip to Mars. मतलब मार्स पे जाना है अगर Starship से तो उसके अंदर 100 पीपल जा सकते हैं, 100 लोग, और 250 टन सामान भी जा सकता है। इतना ये पावरफुल है। खैर, यहां पर मैं आपको अब और बताता हूं कि 2023 में जो दो टेस्ट हुए थे उसमें एग्जैक्टली हुआ क्या था। फिर हम बात करेंगे कल वाले थर्ड वाले टेस्ट में। देखो, सबसे पहला टेस्ट इसका किया गया था अप्रैल 2023 में एंड इसको कहा गया इंटीग्रेटेड टेस्ट। अब इसमें क्या था कि जब इसको लॉन्च किया गया तो इसका जो सेपरेशन है वो नहीं हो पाया था। एक्चुअली लॉन्च कहाँ से किया जाता है मैं आपको बताता हूँ। ये जो बेस है यहाँ पर SpaceX का, इसको कहा जाता है बोका चिका। बोका चिका ये टेक्सास में आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। तो बोका चिका से यहाँ से इसको लॉन्च किया जाता है और जब 2023 में इसको लॉन्च किया गया था अप्रैल के महीने में, तो ये जो Starship स्पेसक्राफ्ट है ऊपर और ये जो सुपर हैवी बूस्टर है नीचे का, ये दोनों सेपरेट नहीं हो पाए थे और ये डेंजर हो सकता था। इसी की वजह से SpaceX ने क्या किया, इसको जानबूझकर ब्लो कर दिया, इसको उड़ा दिया। मतलब कि यहां से लॉन्च हुआ और गल्फ ऑफ मैक्सिको में जाकर ये गिर गया, मतलब ब्लास्ट हो गया था ये हवा में ही, ठीक है। और इसको जानबूझ के ब्लास्ट कराया गया था ताकि ये डेंजर ना बन जाए लोगों के लिए। तो ये पहला वाला था आपका। फिर जो दूसरा टेस्ट है वो नवंबर 2023 में किया गया था और ये थोड़ा सा बेटर था, आप कह सकते हो। ये सक्सेसफुल नहीं था अगेन, लेकिन थोड़ा सा बेटर था। बेटर कहने का मतलब यह है कि यहां पर जो सेपरेशन पहले वाले टेस्ट में नहीं हो पाया था, दूसरे वाले टेस्ट में ये सेपरेशन हो गया था, मतलब कि दो से तीन मिनट के बाद मैंने आपको बताया ना ये अलग हो जाते हैं। तो ये वाला जो पार्ट था ये ठीक हो गया, लेकिन अगेन एक पर्टिकुलर टाइम के बाद जाकर ये जो स्पेसक्राफ्ट है वो अगेन फिर से ब्लास्ट हो गया था। तो दूसरे वाले टेस्ट में भी एक तरह से ब्लास्ट हुआ था और इस बार जो ब्लास्ट हुआ था वो बेसिकली आप कह सकते हैं Indian Ocean के ऊपर हुआ था। मतलब टेक्सास से इसको लॉन्च किया गया था स्पेस में और लॉन्च करने के बाद जो है Indian Ocean के ऊपर जो है ये आपका ब्लास्ट हुआ था। अब देखिए यहां पर आप में से कई लोग सवाल पूछ सकते हैं कि इतना ज्यादा ये ब्लास्ट हो रहा है, पहले दो ब्लास्ट तो ऑलरेडी हो चुके हैं, तो यहां पर ये जो Starship है ये कितना कॉस्ट करता है, मतलब कितना खर्च करना पड़ता है। देखो करंटली बताया जाता है कि SpaceX लगभग 90 मिलियन डॉलर, जस्ट इमेजिन, हर एक Starship के लिए, जो कि हमेशा अभी ब्लास्ट ही हो रहा है, हर एक Starship के लिए 90 मिलियन डॉलर ये खर्च करते हैं। और भी टोटल अगर आप अमाउंट देख लोगे लॉन्च करने का तो ये और भी ज़्यादा आपको देखने को मिलेगा। लेकिन SpaceX का Elon Musk का ये कहना है कि हमारी स्ट्रैटेजी क्या है कि हम इसको प्रैक्टिकल एनवायरनमेंट में, रियल वर्ल्ड में टेस्ट करते हैं, ना कि लैब में। मतलब कि इसको लॉन्च करने से पहले ऐसा नहीं है कि बहुत ज़्यादा लैब में ही सिर्फ टेस्टिंग कर रहे हैं, समय बिता रहे हैं। यहाँ पर हम रियल वर्ल्ड में इसको टेस्ट करना चाहते हैं, इसीलिए लगातार आपको ये ब्लास्ट होते हुए देखने को मिलेंगे। लेकिन अब क्वेश्चन ये है कि कल जो ये थर्ड टेस्ट किया गया था इसमें क्या हुआ। देखो थर्ड टेस्ट में बताया जा रहा है कि कई सारे जो ऑब्जेक्टिव्स हैं वो अचीव हुए थे। ऑल्दो जैसा मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया कि कल वाले टेस्ट में ये एंटर कर गया था स्पेस में, मतलब ये सेपरेशन होना था, सेपरेशन भी हो गया, फिर आपका ऊपर एंटर करना था, एंटर हो गया, फिर Indian Ocean में जाकर इसको लैंडिंग करनी थी प्रॉपर तरीके से, लेकिन वो लैंडिंग नहीं हो पाई बेसिकली। खैर मैं अगर आपको इसके ऑब्जेक्टिव्स की बात करूं तो देखिए यहां पर कई सारे ऑब्जेक्टिव्स अचीव करने थे। सबसे पहला एक ऑब्जेक्टिव ये था कि अगर मान लो बहुत हैवी सैटेलाइट है जो हम Starship से इसको भेज रहे हैं और इसको हमें पृथ्वी के ऑर्बिट में लगाना है। सैटेलाइट का मेन मकसद क्या होता है कि पृथ्वी में, पृथ्वी के चक्कर काटता रहे ताकि उससे जो भी हमें कम्युनिकेशन चाहिए या फिर वेदर फोरकास्टिंग चाहिए वो सारी चीज़ें हम ले सकते हैं। तो क्या है, कोई भी जो रॉकेट होता है ना, जो स्पेसक्राफ्ट होता है, उसमें सैटेलाइट अंदर रखा जाता है। मतलब Starship है मान लो ये, उसके अंदर ये रखा हुआ होगा सैटेलाइट। तो सैटेलाइट को रिलीज करने के लिए, मतलब जब ये स्पेस में जाएगा तो उसको रिलीज करने के लिए इसका जो डोर है वो आसानी से ओपन होना चाहिए और फिर क्लोज होना चाहिए। तो बताया जा रहा है कि कल वाले फ्लाइट में यहां पर जो डोर है इसका पेलोड का वो ओपन भी हुआ और क्लोज भी हुआ। तो ये वाला जो ऑब्जेक्टिव है ये अचीव कर लिया गया था। फिर दूसरा ऑब्जेक्टिव एक और बताया गया। देखो जब हम कहते हैं ना कि कोई भी स्पेसक्राफ्ट स्पेस में चला गया है तो हम कितने हाइट की बात करते हैं, मतलब वो पृथ्वी से कितना ऊपर हाइट पर चला गया है, हम कहेंगे कि वो स्पेस में चला गया, मतलब अर्थ के एटमॉस्फेयर से चला गया। तो वो है और एल्टीट्यूड है 100 किलोमीटर का। बताया जा रहा है कि यहाँ पर ये जो आप देख सकते हो, ये अर्थ का कर्वेचर देखने को मिल रहा होगा और ये वीडियो जो फुटेज है मैंने वहीं से ये स्क्रीनशॉट लिया है। तो इसमें बताया जा रहा है कि इसका जो टॉप स्पीड अचीव हुआ था स्पेस स्पेस Starship का, वो था 26,000 किलोमीटर पर आवर के आसपास। और इसने जो एल्टीट्यूड अचीव किया था it was more than 200 kilometre above sea level. मतलब मैंने आपको क्या बताया कि ये स्पेस में हम तब मानते हैं जब ये 100 किलोमीटर अबव चला जाता है, लेकिन ये जो है ये 200 किलोमीटर अबव चला गया था। तो इसका मतलब साफ हुआ कि Starship पहली बार एक तरह से स्पेस में एंटर किया। अब देखिए क्या होता है, स्पेस में एंटर करने के बाद इसको नीचे आना था। इनफैक्ट मैं आपको बताऊं तो इसने दुनिया का आधा रास्ता तय कर लिया था। ये आप देख सकते हो, ये टेक्सास है, ठीक है, यहाँ से ये लॉन्च हुआ था। लॉन्च होने के बाद मतलब लगभग आधा दूरी इसने तय कर लिया था ऊपर। ऑब्वियस सी बात है 200 किलोमीटर अबव की मैं बात कर रहा हूँ। तो जो ये Indian Ocean में पहुंचा यहाँ पर, ठीक है, अब कहीं पर पहुंचा होगा, एग्जैक्ट लोकेशन नहीं बताया गया है, लेकिन Indian Ocean में जब ये पहुंचा तो वहां पर क्या है, ये री एंट्री कर रहा था। मतलब मतलब जो दुनिया है, जो अर्थ है, उसके एटमॉस्फेयर में एंटर कर रहा था। तो जब ये एंटर कर रहा था तो उसी वक्त क्या होता है कि यहाँ पर जो सिग्नल है वो लॉस्ट हो जाता है और और साइंटिस्ट को पता नहीं चल पाता कि एग्जैक्टली क्या हुआ है। इनफैक्ट इससे आपको और अच्छे से समझ में आ जाएगा। ये टेक्सास से ये Starship launch किया गया। लॉन्च होने के लगभग ढाई से तीन मिनट के बाद क्या होना था, ये बूस्टर को सेपरेट होना था। तो ये जो नीचे वाला पार्ट है बूस्टर सेपरेट होके ये कहाँ गिरता है, ये वहीं पर जो गल्फ ऑफ मैक्सिको मैंने आपको मैप में दिखाया था ना, यहाँ पर अगेन ये आप देख सकते हो, ये गल्फ ऑफ मैक्सिको है यहाँ पर टेक्सास के पास, तो वहीं पर इसको गिरना था। तो क्या होता है कि अगेन जब ये गिरा ना तो सही तरीके से नहीं गिरा, मतलब इसको रीयूज नहीं कर सकते। हाँ, एक चीज मैं आपको ये भी बता दूं, ये जो Starship मैंने आपको दिखाया, ये जो Starship आप देख रहे हो ना, ये दोनों ही रीयूजेबल है। नीचे वाला पार्ट भी रीयूजेबल है और ऊपर वाला पार्ट भी रीयूजेबल है। तो हम हम असली इसकी टेस्टिंग तभी सफल मानेंगे जब ये दोनों हम रिकवर कर सकें। तो SpaceX चाहता है कि दोनों को रिकवर कर सके, लेकिन कल ये जो टेस्टिंग की गई थी मैंने आपको बताया, इसमें दोनों ही रिकवर नहीं हुआ। ये जो नीचे वाला पार्ट है ये भी गल्फ ऑफ मैक्सिको में आके जाके ये क्रैश हो गया पानी में, और जो ये वाला मैंने आपको बताया आगे चलकर जो Starship स्पेसक्राफ्ट है ये Indian Ocean में पहुंचा और वहां पर सिग्नल लॉस्ट हो गया। तो सिग्नल लॉस्ट होने की वजह से हमें पता नहीं चल पा रहा है कि क्या ये हवा में ही ब्लास्ट हो गया था या फिर Indian Ocean के किसी पानी में कहीं पर जाकर जो है ये चला गया है। तो उसके बारे में एग्जैक्ट आइडिया यहाँ पर अभी नहीं है। बट I hope कि इस वीडियो से आपको अब अच्छे से समझ में आ गया होगा कि एग्जैक्टली कल हुआ क्या है। और कंक्लूजन में जाने से पहले मैं आपको यह भी बता दूं कि SpaceX के पास और स्पेशली नासा चाहता यह है कि 2026 तक मून पर एस्ट्रोनॉट्स को भेजा जाए। तो इसके लिए क्या है कि ये प्लानिंग यही है कि SpaceX का ये जो Starship है इसी से भेजा जाएगा, लेकिन अब टाइम बहुत कम बचा है क्योंकि अब ये लोग टेस्टिंग में ही पूरा जारी कर रखे हैं। और उधर चाइना से, चाइना से भी काफ़ी प्रेशर आ रहा है। चाइना कह रहा है कि 2030 तक हम अपने एस्ट्रोनॉट्स को लैंड करा देंगे, पहला जो क्रू है उनका 2030 तक चला जाएगा। तो ये अमेरिका के लिए शान की बात हो जाती है ना कि यार चाइना से वो लोग पहले वो भेजना चाहते हैं, ठीक है, ठीक है, क्योंकि एक अलग सा ही वॉर चल रहा है, कोल्ड वॉर कह लीजिए चाहे जो भी है। तो नासा चाहता है कि जल्द से जल्द भेजा जाए। तो let's see ये कैसे आगे चलकर और टेस्टिंग में क्या होता है। एंड आई होप कि इससे आपको काफ़ी कुछ जानने को मिला होगा। और जाने से पहले एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, क्या बता सकते हैं which of the following NASA's space probe design to study the composition of interior of comet Tempel one? तो जो टेम्पल वन करके कॉमेट का नाम है उसके इंटीरियर को स्टडी करने के लिए नासा ने कौन सा स्पेस प्रोब भेजा था इन चारों में से? इसका राइट आंसर आप सबको पता है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे जो एमसीक्यूज हैं वो यहाँ पर स्टोरीज में डालता रहता हूँ। अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग अलग सोशल मीडिया पर आप जुड़ पाओगे। और जैसा मैंने आपको बताया, अगर आप UPSC की तैयारी कर रहे हैं, कोई भी बैच चाहते हैं, you can just use this code ANKITLIVE ताकि आपको मैक्सिमम discount मिल जाए। आई होप कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.
studyiq ias, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।